कमल का फूल एक चमत्कारी चीज है। The lotus is one of the miraculous phenomena in existence. इसी वजह से गौतम बुद्ध जी कमल पर विराजमान हैं और विष्णु भगवान कमल पर खड़े हैं। लेकिन कमल का फूल ही क्यों? क्योंकि कमल का एक बहुत ही प्रतीकात्मक महत्व है। Lotus has one very symbolic significance. कमल का फूल गंदी मिट्टी या गंदे पानी में उगता है। यह एक परिवर्तन का प्रतीक है। यह एक कायापलट है। It is a transformation symbol. It is a metamorphosis. Mind Act पहले भी कई बार बता चुका है कि हमारे पूर्वज कभी भी कोई चीज बिना मतलब के नहीं करते थे, बस उन्होंने हमें समझाया नहीं। कमल की इसी खासियत के चलते उसको पूजा में शामिल किया जाता है। इसका एक महत्व होता है आपको चेंज होने की प्रेरणा देने के लिए। कीचड़ गंदा है, शायद बदबूदार, लेकिन कमल सुगंधित है और यह बदबूदार कीचड़ से निकला है। ये आपको दिखाकर समझाने का तरीका था कि जीवन साधारणतः बदबूदार कीचड़ की तरह है, लेकिन कमल बनने की संभावना वहां छिपी है। Life ordinarily is just stinking mud, but the possibility of becoming a lotus is hidden there. कीचड़ को बदला जा सकता है, आप कमल के फूल की तरह कर सकते हैं। Sex can be transformed and it can become samadhi. संभोग को बदला जा सकता है और वह समाधि बन सकता है। Anger can be transformed and it can become compassion. आप अपने गुस्से को करुणा में बदल सकते हैं। Hate can be transformed and it can become love. नफरत को बदला जा सकता है और वह प्यार बन सकता है। आपके जीवन में जो भी नकारात्मक चीजें या नेगेटिविटी है, जो कीचड़ की तरह है, उसको बदला जा सकता है। आपका मंकी माइंड, आपका अशांत दिमाग शांत हो सकता है और ध्यान की तरफ केंद्रित या फोकस हो सकता है। इस खूबी की वजह से, इसी ट्रांसफॉर्मेशन, इसी बदलाव की MIND ACT यहां बात कर रहा है और आप भी बदल सकते हैं, चाहे स्थिति, कंडीशन कैसी भी हो। और यही चीज पुराने लोग हमें भगवान के साथ जोड़कर दिखाते हैं। आपकी मूर्तियां, आपका धर्म, वो चाहे कोई भी हो, सिर्फ पूजा करने के लिए नहीं है, उनमें हमेशा कुछ सीखने को होता है। जैसे लक्ष्मी जी की सवारी उल्लू है, उसका भी एक रीजन है, उसका भी एक महत्व है। अगर आपको वो जानना है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। अपनी होली बुक्स, अपने ग्रंथों को पूजने से ज्यादा अगर हम उनके अंदर जो लिखा है उसको मानने लगे, समझने लगे, तो दुनिया बदल जाएगी। जन्नत या स्वर्ग यहीं होगा, इसी धरती पर। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब MIND ACT.